मैं यह वीडियो बनाता नहीं बट क्यूंकि आज बजट दे था और बहुत सारे लोगों ने ट्रेट्स लिये होंगे तो कहां कहां हमारे ट्रेट्स बने और कैसे हमें प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ वो डिसकस करना भी ज़रूरी था तो अगर देखे हमारा डिसकस्शन यही हुआ था कि 12 बज़े के बाद अगर तीन मिनट के टाइम फ्रेम पे निफ्टी में कोई ऐसी केंडल बनती है जो सुपर ट्रेंड को टच करें और सुपर ट्रेंड का कलर चेंज ना हो तो हमें वहां पर एंट्री देनी चाहिए बारा बच के 18 मिनट की केंडल को अगर मार्केट बहुत अच्छा रिवर्सल दिखाया और क्यूंकि एक मिनट के अंदर आया था यह रिवर्सल तो बहुत सारे लोग होल्ड कर जाते हैं मैं होल्ड करने वाला व्यक्ति नहीं हूं जैसे ही मार्केट 0.15 परसेंट हिट किया मैंने स्टॉप लॉस ले लिया था यहा यहां पर उन्होंने ट्रेड में एंट्री तो की लेकिन जब मार्केट एक मिनट के लिए उपर गया तो उन्होंने स्टॉप लॉस नहीं लिया उन्होंने होल्ड कर दिया कि मार्केट हो सकता है रिवर्स कर जाया और उनके होल्ड करने के कारण उन्हें प्रॉफिट हुआ और वो कहीं यहां कहीं निकले तो उन्हें अच्छा प्रॉफिट भी हो गया अल्दो मैं ऐसा प्राणी हूं नहीं कि अपने सिस्टम को तोड़ू तो मैंने तो स्टॉप लोस ले लिया था हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों ने यहां पे ट्रेड दिया हो और अगर सि थी कि मार्केट 1.70% जो मूव कर जाता है उसके बाद हो सकता है रिवर्सल आया कल मैंने एक रील भी डाली थी शौर्ट में बताया था कि 1.70% के बाद मार्केट कहीं न कहीं रिवर्सल दिखा सकता है अगर आप ध्यान से देखिए तो 2% के लगबग जैसी मार्केट गया इ हमने यह डिसकस किया था कि अगर मार्केट में 2% का मूवमेंट आ जाए 1.7% का मूवमेंट आ जाए तो कहीं न कहीं है कि रिवर्सल आपको देखने को मिल सकता है वहां पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं तो यहां पर बहुत सारे लोगों ने फुफुली प्रॉफिट घेल की का मार्केट ने हमें एक और एंट्री दी यहां पर हुई लेकिन फिर से हमें स्टॉफलन необ हमें बॉब हमें चुका था और तीस रा एट जो हम में मिला वहां वह टूफोपरटी एट के लगबग कहीं पर मिला था तूफोफर्टी तूफॉफिव लगबग यहां प यह सोचेंगे कि strategy काम नहीं करती, तो आप जाके backtest कर सकते हैं, बहुत सालों तक strategy काम किया, it's all about probability, आप probability पे ही trade लेने की कोशिश करते हैं, कभी-कभी market में volatility ज्यादा हो जाती है, मैंने एक मिनिट का chart भी check किया, एक मिनिट के time frame पे, शायद हमें better trades मिले थे, लेकिन 3 मिनिट क तक देके, तो देखिए, आपको बहुत बड़ा नुपसान हुआ था, पूरा premium decay हो गया, market जहां खुला था, almost वहीं आगे closing दे दिया, इसका कोई फायदा नहीं होता है, इसी इने में कहता हूँ, call and put दोनों buy करके, मत रखा कीजे, अब कल के लिए देख लीजे कि उपर का level तो आज का high important हो जाता है, नीचे के तरफ, नीचे का आज low important हो जाता है, जब भी ऐसी candle बनती है, sentimental candle, यह जो market नीचे गया है, उसकी कोई value नहीं रहा गई, क्योंकि market उपर ही आके closing दे दिया, तो इस price action की कोई value नहीं है, इसको भूल जाईए, यहां से था, यहीं open हो रहा है अगर market तो मान के चलिए, market अगर इस level को उपर के तरफ break करता है, तो half quantity भी उपर के तरफ trade लिया जा सकता है, इसी range भी खुलता है, तो market में stochastic लगा के बैट सकते हैं, stochastic RSI लगा के बैट सकते हैं, range काफी बड़ी है, तो हो सकता है stochastic RSI को par करते हुए, वो और उपर चल रखी है, अगर market को आप उपर निकलना ही है, या नीचे निकलना ही है, तो यह जो range बनी है, इसको पतला करने के पहले कोशिश करेगा, market sideways होगा, छोटा थोड़ा पतला होता जाएगा range, और फिर breakout करेगा, तो अच्छा निकल सकता है, हाला कि एक trade अच्छा बन सकता है, अग अगर market बहुत नीचे खुल जाता है, पहली 15 मिट की candle का high break होता है, अगर market नीचे खुलता है, और पहली 15 मिट की candle का high break होता है, तो यहाँ पर जो buyers है, वो try यही करेंगे, कि market फिर से उपर चड़ो, तो इस situation में full quantity में उपर कदर अगर market बहुत बढ़ा gap down खुलता है, और न इतना momentum कल भी आपको देखने को मिल सकता है, तो अगर बहुत बढ़ा gap down खुलता है, और 24,070 के level को cross करता है नीचे के दरफ, तो हम नीचे कताब full quantity में trade ले सकते हैं, दो ही situation है, अगर market नीचे खुलता है उपर जाता है, तो full quantity में trade, नीचे खुलता है नीचे ही निकलता है, तो full quantity में trade, वरना और सारी situation में trade नहीं लेना हो, मत लीजे, या लेना है, तो half quantity में लीजे, मान लीजे कि market flat या थोड़ा सा gap अप खुलता है, और आज के high को break करता है, तो half quantity में उपर करता है, अगर तेजी से निकलता है, तो आपको profit मिल सकता है, लेकिन ये trade आप half quantity में ली किजेगा, नीचे खुलता है, sideways हो सकता है, ये sentimental candle है, और sentimental candle के 20 में, अगर market खुलेगा, तो कहीं न कहीं range को narrow करेगा, पतला करेगा, और फिर ही बाहर निकल लेगी, कोशिच का सकता है, तो guys, अगर range को narrow होने का समय देना है आपको, तो आप कल हो सकता है, कि आप trade ना भी लेन सकते हैं, तो आप wait भी कर सकते हैं, इस expiry को बीच जाने दीजे, monthly expiry भी है, अगर आप monthly expiry के बात trade लेंगे, तो कहीं न कहीं आपको volatility जो है, ज्यादा हिलने ढूलने वाला market है, वो कम दिखेगा, फिर stability के साथ आप trade ले पाएंगे, अगर लेना ही है, तो half quantity में trade लेना है, कि अगर नीचे खुलता है, और उपर आता है, तो full quantity में, और नीचे खुलता है, नीचे ही निकलता है, तो full quantity में आप trade ले सकते हैं, तो guys, को doubt हो तो पूछ लीजेगा, मैं message के रूप में, मतलब comment के रूप में आपको reply दे दूँगा, क्यूंकि throat में infection है, मैं ज्यादा बोल profit हुआ, लेकिन मैं उस profit को सही नहीं मानता हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपका stop loss hit हुआ था, उन्होंने फिर भी hold किया, उन्होंने फिर भी hold किया और wait किया, profit तो हो गया, लेकिन 10 में से अगर 10 बार आप ये करने बैट जाएंगे ना, तो एक 2-3 बार market reverse कर जाएगा बहुत और आपको हो जाएगा बड़ा loss, तो आपको बड़ा loss नहीं देना, छोटे losses are fine, अगर आप systematic trading कर रहे हैं, तो discipline के साथ कीज़े, गलतियां मत कीज़े, हाला कि उन्हें profit हुआ, well and good, I am happy for him, so guys मिलते हैं, फिर से अच्छी analysis के साथ अगले दिन, thank you